दोस्तों, अगर आपके पास Samsung का फ़ोन है और आपके Samsung के फ़ोन में कहीं से भी आपके पास कॉल आती है, call aane par क्या होता है कि आपकी कॉल आती है तो आपका जो स्क्रीन है वो black हो जाता है, यानी कि जो अब आपका कॉल कहीं पर लगाया जाता है या आपके पास आता है तो जो आपका स्क्रीन है ये ब्लॉक हो जाता है। तो अपनी इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे? अगर आपका screen black हो जाता है तो आप उस वक्त अपने स्क्रीन पर कुछ भी नहीं कर पाते हैं, कॉल को कट भी नहीं कर पाते हैं, और अगर आपको कुछ उसमें डायल करना हो, नंबर नोट करना हो तो आप नोट भी नहीं कर पाते हैं। तो ये अगर आपके पास प्रॉब्लम आती है तो इसे आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। इसके लिए आपको यहाँ पर दो या तीन स्टेप पे फॉलो करना होगा। सबसे पहले आप यहाँ से बैक आ जाइए। बैक आने के बाद आपको जाना होगा सबसे पहले फ़ोन की सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद अगर आपके फ़ोन में अपडेट आया हुआ है तो यहाँ से अपने फ़ोन को आप अपडेट पर क्लिक करेंगे और यहाँ से अपने फ़ोन को आप अपडेट कर लेंगे। जैसा कि हमारे फ़ोन में अपडेट आया हुआ है तो यहाँ से अपने फ़ोन को आप अपडेट करेंगे। अपडेट करने से आपका फ़ोन जो होता है लेटेस्ट वर्जन में हो जाता है। उसके बाद यहाँ पर आपको दूसरा सेटिंग अप्लाई करना है। दूसरा सेटिंग अप्लाई करने के लिए आपको जाना होगा अपने फ़ोन के डायलर में। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा आपका डायलर, यहाँ पर मिलेगा थ्री डॉट, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर सेटिंग पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगा call display when using apps, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको फुल स्क्रीन आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ से बैक आ जाइए। बैक आने के बाद अब आपको करना क्या होगा कि अपने फ़ोन के आपको फिर से सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद इस तरीके से सेटिंग आ जाएगा। यहाँ पर आपको थोड़ा सा नीचे आना होगा। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगा जिसे कहते हैं रीसेट ऑल सेटिंग। अगर नहीं मिलता है तो आप यहाँ पर सर्च बार पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको सर्च करना है रीसेट, तो आपके सामने आ जाएगा रीसेट ऑल सेटिंग, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ पर आ जाएगा रीसेट ऑल सेटिंग, आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद आ जाएगा रीसेट सेटिंग, आपको इस पर क्लिक करना है। अपने मोबाइल फ़ोन का आपको पैटर्न डाल देना है, जो भी आपके मोबाइल फ़ोन का पैटर्न हो। उसके बाद यहाँ पर मिलेगा रीसेट, आपको रीसेट पर क्लिक करना है। जैसे आप रीसेट पर क्लिक करेंगे आपके फ़ोन का यहाँ पर सेटिंग जो है वो रीसेट होना स्टार्ट हो जाएगा और आपके फ़ोन का सेटिंग रीसेट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ से बैक आ जाइए। जैसे आप यहाँ से बैक आ जाएंगे, बैक आने के बाद अब आपको करना क्या है कि अपने मोबाइल फ़ोन को एक बार स्विच ऑफ करना होगा, यानी कि आप यहाँ से पावर ऑफ कर देंगे अपने मोबाइल का और फिर अपने मोबाइल का पावर ऑन करेंगे और फिर आपका पावर यानी कि जितना सारा प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। अगर अभी नहीं होता है तो आपको अपने कॉलिंग एप्लीकेशन पर लॉन्ग प्रेस करना है, आई बटन मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर मिल जाएगा आपको देखने को स्टोरेज, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर मिलेगा क्लियर ऑल डेटा, आपको इस पर क्लिक करना है, ओके करना है। उसके बाद आपको फिर से अपने मोबाइल फ़ोन को एक बार स्विच ऑफ कर लेना है। यहाँ से आपको अपने मोबाइल का पावर ऑफ करना है और फिर आप ऑन कर लीजिए, फिर आपका सारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो इसी तरीके से अपने इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं।